नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं one nation one election के बारे में कि भाई Common Electoral Roll, ये भी काफी चर्चा में है कि एक ही मतदाता सूची होनी चाहिए पूरे देश के अंदर। जैसे अभी बात करेंगे आप अलग पूरे देश के अंदर क्या अलग अलग मतदाता सूची चलती है। भाई मतदाता सूची का मतलब होता है ना जहां पर आप अपनी वोटर आईडी होती है, आप वोट डालने जाते हैं तो वोटर आईडी होती है, जब आप वोट डालने जाते हैं तो वहां पर एक एक रसीद के अंदर आपका नाम देखते हैं ना, वो चेक करते हैं, तो वो वोटर लिस्ट होती है कि भाई आपका उसके अंदर नाम है या नहीं है। तो पूरे देश में कही जा रही कि वो एक ही हो। क्या अब सवाल उठता है क्या अलग अलग राज्यों के अंदर अलग अलग चलती है या फिर कोई दो तीन है क्या? तो इन सब बातों के बारे में हम चर्चा करेंगे, कौन कौन से आर्टिकल आते हैं, क्या क्या संशोधन होने वाले हैं, या फिर one nation one election से क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, इन सब चीजों की जो बातें हैं वो इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। साथ ही साथ इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप आराम से सुनिए कहानी के तौर पे। तो हाल ही में Rajya Sabha के अंदर जो कानून मंत्री हैं और कानून मंत्री और न्याय मंत्री ने ये बात बोली है कि जो देश में हम जो निर्वाचन निकायों के लिए निर्वाचन निकायों के लिए एक समान मतदाता सूची एक समान मतदाता सूची तैयार करना और समकालिक चुनाव प्रक्रिया को संपन्न करने के लिए जो हम एक संशोधन की बात हो रही थी ना, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 यानी representation of the people act 1951 के अंदर जो संशोधन करने की बात हो रही थी, अभी उसके ऊपर केंद्र सरकार कोई भी प्लान नहीं बना रही है। ध्यान रखना, कोई भी प्लान नहीं बना रही है, बात ये बोली गई है Rajya Sabha के अंदर। क्लियर? यहाँ पे अभी बात यहाँ पर कई चीजों में उठी कि सर ये कॉमन मतदाता सूची क्या होती है, इसके बारे में बात करेंगे। ये समकालिक चुनाव यानी साइमल्टेनियसली इलेक्शन यानी एक साथ चुनाव, ये क्या होते हैं, इसके फायदे क्या हैं, इनके बारे में भी हम चर्चा करने जा रहे हैं। क्लियर यहाँ पे? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जरा आम मतदाता सूची का मतलब क्या होता है, Common Electoral Roll. देखिए लोकसभा, विधानसभा और जो अन्य चुनाव होते हैं ना, उनके लिए एक ही मतदाता सूची का प्रयोग किया जाता है। देखिए लोकसभा, विधानसभा और अन्य चुनाव बोले तो परिषद, नगर निगम हो गया या फिर पंचायत होगी, तो इनके लिए एक मतदाता सूची का प्रयोग किया जाता है। अभी फिलहाल हाल ही में भारत की क्या स्थिति है मतदाता सूची को लेकर, कुछ राज्यों में कानून है कि भाई रोज अगर राज्य के अंदर कोई चुनाव है, चुनाव होने हैं, यानी राज्य के अंदर कौन से चुनाव होने हैं, ये राज्य विधानसभा वाली बात नहीं कर रहा हूँ, राज्य चुनाव आयोग जो राज्य के अंदर जो चुनाव करवाता है, कौन कौन से, नगर परिषद के और पंचायत के, तो जो स्थानीय निकायों पर जो चुनाव होते हैं तो वो क्या करते हैं कि ये जो राज्य होते हैं अपने मतदाताओं की सूची जो है वो भारतीय चुनाव आयोग की मतदाता सूची का, इस सूची का हेल्प लेते हैं कि भाई वो अपनी अलग से नहीं बुलाते हैं। जैसे हरियाणा के अंदर अगर चुनाव है, हरियाणा के अंदर चुनाव है, तो ये जो चुनाव है हरियाणा के अंदर किसके, पंचायत के, ध्यान रखना पंचायत की बात हो रही है, विधानसभा की बात नहीं हो रही है। हरियाणा के अंदर चुनाव है पंचायत के या फिर नगर परिषद के, नगर निगम के, इनके चुनाव है। तो अब यहाँ पर जो चुनाव होंगे ऑब्वियसली यहाँ पर भी तो एक मतदाता सूची यानी वोटर लिस्ट तैयार की जाएगी। अब ये वोटर लिस्ट जो तैयार की जाती है तो हरियाणा क्या करता है, सेंटर की ही वोटर लिस्ट ले लेते हैं, वो कहीं अलग से अपनी नहीं बना के बैठा है। तो ये कानून है कि वो सेंटर की वोटर लिस्ट से अपना काम चला सकता है, उसकी हेल्प ले सकते हैं। अच्छा, दूसरी तरफ राज्य चुनाव आयोग जो है वो नगर पालिका पंचायतों में जो चुनाव होते हैं उस मतदाता सूची को तैयार करने में भाई उनकी अपनी मतदाता सूची तैयार करनी है और साथ ही साथ उसके अंदर कोई संशोधन करना है, तो वो किसकी हेल्प ले सकते हैं, जो सेंटर वाली होगी यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो वोटर लिस्ट है उसकी हेल्प ले सकते हैं। अब ये तो बात होगी, हाँ कुछ राज्य जो है वो ऐसा कर सकते हैं। क्या अलग अलग राज्यों की अलग अलग मतदाता सूची हो सकती है? बेशक हो सकती है भाई। अगर हरियाणा चाहे कि भैया मुझे सेंटर वाली लिस्ट से काम नहीं चलाना है, मुझे तो अपनी पंचायत के इलेक्शन करवाने हैं, तो मैं अपने लिए इन पंचायत के लिए एक अलग से वोटर लिस्ट बनाना चाहता हूं, तो बना सकता है। और ऐसा किया भी हुआ है। कौन कौन है? उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, असम हो गया, मध्य प्रदेश, केरल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और केंद्र शासित यानी यूटी जम्मू कश्मीर भी है। ये जो सभी राज्य हैं यार, ये जो केंद्र शासित प्रदेश है, अपने जो वहां के जो लोकल बॉडी के अंदर जो चुनाव होते हैं, कौन कौन से, नगर परिषद के हो गए, नगर निगम या फिर कहें पंचायत के हो गए, तो वो सेंटर वाली लिस्ट का यूज करते नहीं है, वो अपने लिए उन्होंने अपनी खुद की एक लिस्ट बना रखी है। और अब बात क्या बोली जा रही है कि जो वो लिस्ट है आप सेंटर वाली ही यूज कर लीजिए, स्टेट वाली हटा दीजिए, तो ये बात कही जा रही है। डिफरेंशिएट क्या होता है, देखिए दो संवैधानिक निकाय हैं हमारे देश के अंदर। कौन से हैं दो संवैधानिक निकाय हैं? जैसे कि एक तो है भारतीय चुनाव आयोग, एक है राज्य चुनाव आयोग। अब भारतीय राज्य चुनाव आयोग क्या करते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 1950 में। ये किस किस के चुनाव करता है? ये जो भारतीय भारत का राज भारत का चुनाव आयोग जो है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये क्या करते हैं, ये भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव जो है वो इसको कंडक्ट करवाता है। साथ ही साथ संसद के, राज्य विधानसभाओं के और विधान परिषदों के, इनके चुनाव को ये कंडक्ट करवाता है। अच्छा, जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो क्या करते हैं, ये जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है, जो स्टेट के अंदर जो नगर पालिका है और पंचायत है, इन चुनावों को वो सही ढंग से इंडिपेंडेंट मतलब निष्पक्ष, कोई भी उसके अंदर धांधलेबाजी ना हो, इसका काम जो है वो स्टेट इलेक्शन कमीशन को सौंपा गया है। और इसके लिए वो खुद की एक मतदाता सूची भी तैयार कर सकता है और नहीं चा, अगर चाहता है कि मैं सेंटर वाली से ही काम चलाऊं तो वो सेंटर वाली से भी काम चला सकता है। क्लियर? जरूरत क्यों पड़ी, क्यों ऐसा बात हो रही है कि एक ही एक ही आप सेंटर वाली ही election commission election commission of India की जो मतदाता मतदाता सूची है उसी का यूज कर लीजिए, इसकी इसकी जरूरत क्यों पड़ी? देखिए बोला जा रहा है कि इससे काफी ज्यादा खर्चा आता है और जो आप मेहनत कर रहे हो वो डबल हो जाता है। एक तो आपने वही तैयार की सेंटर के लिए और एक आप वही तैयार कर रहे हो अपने ही स्टेट के अंदर नगर परिषद और वहां के पंचायतों के चुनाव के लिए। भाई दोनों में तो एक ही होंगे ना यहाँ पे, तो आप ये दो दो काम क्यों कर रहे हो एक बार, मतलब एक काम जो है वो दो दो बार क्यों कर रहे हो? तो ये बात बोली गई है। और इससे पैसा भी ज्यादा लगता है, एक बार इसकी इसके लिए लिस्ट बनाई, फिर और बाकी लोगों ने फिर अलग से ये वाली अपनी लिस्ट बनाई, तो आप जो है वो दोहराव कर रहे हो काम का, तो ये नहीं करना है।
पैसे बचेंगे, परिश्रम बचेगा, तो ये बात बोली गई। अच्छा, पहले भी सिफारिशें दी जा चुकी हैं कि अब की नहीं है? नहीं, देखिए 2015 में जो लॉ कमीशन है अपनी 2015 में रिपोर्ट दी 255th, अब वो अरे क्या हुआ 255th, अरे दो सौ पचपनवीं, दो सौ पचपनवीं रिपोर्ट दी, जिसमें कहा गया कि एक ही मतदाता सूची का प्रयोग किया जाए, इन्होंने इसकी सिफारिश की थी। साथ ही साथ चुनाव आयोग ने भी कहा था कि देखिए आप जो ये अलग-अलग से जो लिस्ट तैयार कर रहे हैं, इससे मतदा-, मतदाताओं के बीच में भ्रम की स्थिति उत्पन्न होती है, क्योंकि एक में नाम होता है और दूसरी सूची में नाम नहीं होता, तो इससे जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अब बात आती है कि इसको किया कैसे जाएगा इस काम को, अगर जो है वो कॉमन इलेक्शन मतलब कि Common Electoral Roll यानी एक ही मतदाता सूची का प्रयोग करे पूरे भारत में सभी के सभी राज्य केंद्र शासित प्रदेश, तो उसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा? भाई इंप्लीमेंट करने के लिए तो पहले ये समझो 243 के और 243 जेड ए संवैधानिक संशोधन किए जाने की आवश्यकता है, इनके अंदर संशोधन होगा। ये क्या है? ये जो है राज्यों के अंदर जो पंचायत है, नगर पालिकाओं से, नगर पालिकाओं में जो चुनाव होते हैं उनसे रिलेटेड आर्टिकल है। ये जो आर्टिकल है वो पावर देते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन को कि भाई आप जो है वो निर्वाचन नामावली की तैयारी करें, चुनावों का सही ढंग से उनको चलाएं, उनको निर्देशन करें, उन पे नियंत्रण रखें। ये जो पावर है, ये आर्टिकल जो है वो इलेक्शन, स्टेट इलेक्शन कमीशन को प्रोवाइड करते हैं। अब अगर आप चाहते हो कि पूरा देश जो है वो एक ही मतदाता सूची का प्रयोग करे तो इसके अंदर आपको संशोधन करना पड़ेगा। क्लियर? राज्य सरकारों को अपने कानून में संशोधन करने और नगरपालिका और पंचायत चुनावों के लिए जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया मतदाता सूची बनाने के लिए राजी भी करवाना पड़ेगा। तो ये चीजें भी हैं। अब चुनौतियां क्या हैं? चुनौती ये है कि देखिए जरूरी नहीं कि आपने एक ही मतदाता सूची ले ली पूरे भारत की, मतलब जो election commission of India है उसी से आप पूरे भारत के अंदर पंचायत के और नगर परिषद के चुनाव करा रहे हो, तो वहां पर जरूरी नहीं कि जो, जो वार्डों की जो सीमा है वो उनसे मेल खाए, वो अलग-अलग हो सकती हैं, तो ये प्रॉब्लम आ जाएगी यहाँ पर। क्लियर? और इतना बड़ा बदलाव करना है और सबकी सहमति लेनी है तो ये काफी बड़ा एक टास्क हो जाता है। तो ये जो चुनौतियां आ जाती हैं, ये तो हो गया आपके सामने एक ही मतदाता सूची तैयार करने की प्रॉब्लम, उसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हो सकते हैं। अब बात करें कि अब एक साथ अगर चुनाव करवाए जाएं तो भारत के अंदर, तो इससे क्या फायदे होते हैं और क्या नुकसान होते हैं, तो इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, एक साथ एक चुनाव कराना पूरे भारत में थी, काफी बार इसके ऊपर चर्चा की जा चुकी है। भाई जो लोकसभा है, राज्य विधानसभा में है, एक ही टाइम में इनका चुनाव करवा दिया जाए और जो बाकी समय बीत गया, मतलब कि पांच साल में, पांच साल का टाइम होता है ना कि भाई एक बार चुनाव करा दिया, पांच साल बाद चुनाव होने, एक ही बार के अंदर विधानसभा और लोकसभा के अंदर चुनाव हो गए, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री चुन के आ गए। अब जो ये पांच साल है वो अब यहां से जो है वो सिर्फ सिर्फ डेवलपमेंट के ऊपर काम दे। क्लियर, यहाँ पे मतलब डेवलपमेंट के ऊपर ही अपना ध्यान दे। अब इससे फायदे सुन लीजिए, अगर एक ही साथ पूरे देश के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं भाई, विधानसभा सारी की सारी विधानसभा जितने भी अपने स्टेट है, 28 स्टेट है, उनके अंदर एक ही टाइम के अंदर ही इलेक्शन हो रहे हैं, साथ ही साथ जो सेंटर है उनके लिए भी एक ही टाइम में इलेक्शन हो रहे हैं, तो उससे फायदे क्या हैं? फायदा ये है कि जो मतदान में खर्च होने वाले जो पैसे हैं या फिर राजनीतिक पार्टी जो है जो इतना पैसा खर्च करती है तो उसके ऊपर एक तो नजर रखी जाएगी और एक फालतू की जो खर्ची खर्चा हो रहा है उसको कम किया जा सकता है। साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन वर्क किया जाता है भाई, इससे काफी ज्यादा मतलब दूसरे स्टेट के अंदर इलेक्शन है, अभी मानिए हरियाणा के अंदर इलेक्शन हुए, हरियाणा के अंदर इलेक्शन होने के बाद अब पंजाब के अंदर इलेक्शन हुए, तो यहां पर जो एडमिनिस्ट्रेट किया गया था अब यहां से सामान उठाकर इसमें लेके जाओ, यहां पर चुनाव कराओ, तो ये वाली जो चीज है वो, और साथ ही साथ सुरक्षा बलों को भी अब यहां से लेके यहां पर लेके जाओ, तो इससे जो चीजें हैं बोझ कम होगा अगर आप एक ही साथ करवा लेते हो। सरकारी नीतियों का समय पर लागू होने में मदद मिलेगी। भाई ये बात सही है कि आपने एक ही टाइम में इलेक्शन करवा लिए हैं, भाई यहां से राज्य राज्य विधानसभा के और जो है संसद के भी चुनाव हो गए हैं, अब जो बाकी का जो टाइम बच गया है डेवलपमेंट के ऊपर ध्यान दो भाई, अब फालतू के जो ये जो इलेक्शन हो रहे हैं उसके ऊपर ध्यान नहीं जाएगा, इससे जो है काम जल्दी होने लगेगा। तो ये बात बोली गई है। अब ये जो बात बोली जा रही है कि जो शासन करता है जो भाई यहाँ पर शासन संबंधी समस्याओं का समाधान समय पर किया जाएगा। अब यह हमें देखने पर मिलता है कि जो विधानसभा के जो चुनाव होते हैं वो कभी-कभी क्या होता है कि थोड़ा बहुत लाभ कमाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाते हैं, कि उनका लगता है कि यार थोड़ा सा टाइम पड़ा है तो हम क्यों इतना बड़ा कदम उठाएं। तो इसलिए जिससे क्या होता है कि कोई ऐसा निर्णय लेना था जिससे जो देश था उसके आगे मतलब कि उसमें डेवलपमेंट होनी थी, हाँ कुछ तबका नाराज होना था, कुछ पर्टिकुलर लोग उससे नाराज होने थे, लेकिन बहुत बड़ी संख्या में फायदा होना था, लेकिन उन पर्टिकुलर लोगों को नुकसान ना पहुंचाने की बजाय उन्होंने वो काम किया ही नहीं, जिससे क्या होता है देश में लाभ, देश को लाभ नहीं हुआ था या फिर लाभ होता है तो वो काफी टाइम के बाद होने लगता है। तो ये चीजें होंगी। और पांच साल में एक बार चुनाव की तैयारी के लिए जो जो राजनीतिक दल हैं, जो भारतीय यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, जो हमारी जो फोर्सेस हैं और जो नागरिक हैं, उनको समय मिल सकेगा भाई वो सोचने का भी क्या हो रहा है, कैसे किया गया है काम, तो ये सारा काम जो है वो आसानी से हो सकेगा। तो ये थे लाभ यहाँ पर। अब बात करें चुनौतियां क्या हैं। देखिए चुनौती सबसे बड़ी ये है कि आप सपोज करिए इलेक्शन हो गए, सेंटर के अंदर भी इलेक्शन हो गए और स्टेट के अंदर भी इलेक्शन हो गए, सभी के सभी के साथ एक ही साथ इलेक्शन हो गए। भाई जरूरी नहीं कि सेंटर जो है वो पांच साल के लिए आई है तो वो पांच साल तक काम करेगी। कुछ भी ऐसा हुआ ये सरकार बीच में गिर गई और सरकार बीच में गिर गई तो दोबारा से इलेक्शन होने जरूरी है। अब ये नहीं है कि वो सरकार मानिए तीन साल के बाद गिरी, अब बचे दो साल के लिए सरकार चुनी जाएगी, नहीं भाई, वो यहाँ सरकार गिरी है तो यहाँ से फिर जो सरकार चुनी जाएगी वो अलग जो पांच साल के लिए चुनी जाएगी। तो ये जो है वो सिंक्रोनाइज, यानी आप एक साथ चुनाव करने की जो बात कर रहे हो ये तो पॉसिबल हो ही नहीं सकती भाई। किसी स्टेट के अंदर भी सरकार गिर सकती है और ऐसा पॉसिबल हो सकता है, कोई ये नहीं कि ऐसा होगा ही नहीं। फिर ये तो ये करना पड़ेगा ना कि आपने स्टेट के अंदर सरकार गिरी तो आपने राष्ट्रपति शासन लगवा दिया, टाइम जितना बचा था, फॉर एग्जांपल तीन साल बाद सरकार गिर गई किसी स्टेट के अंदर तो वहां पर राष्ट्रपति शासन से दो साल कंप्लीट करवा दी, तो ये तो हो नहीं सकता भाई। इससे जो है वो डेमोक्रेसी को खतरा हो जाएगा। आपने तो जनता की आवाज दबा दी ना, जनता का प्रतिनिधित्व कौन करेगा वहां पर, तो ये तो बिल्कुल ही खिलाफ है, ये तो हो नहीं सकता। दूसरी बात करें तो राष्ट्रपति शासन वैसे भी नहीं लग सकता क्योंकि कुछ आधार हैं उसके। अब बात करें, अरे क्या हो रहा है, चल रहा नहीं, हाँ। अब इस विचार पर सभी जो राजनीतिक दल हैं उनको तो एक तो राजी करना होगा, <laughs> मुझे नहीं लगता कि वो इस चीज के ऊपर कभी राजी होंगे। साथ ही साथ इतने बड़े पैमाने पर एक ही साथ चुनाव करने, भाई सभी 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 के स्टेट में चुनाव करने हैं, सेंटर में चुनाव करने हैं, तो उसके लिए जो आप ईवीएम और voter verified paper audit trails VVPAT जो ये हैं, इनकी आवश्यकता दोगुनी हो जाएंगी। अभी फिलहाल क्या है, देखिए अभी जो है वो हरियाणा के अंदर चुनाव है, फिर कुछ टाइम बाद पंजाब के अंदर चुनाव है, तो भाई हरियाणा के अंदर जो मशीन लेके आए भाई हरियाणा में खत्म हो गई, वो मशीनें ही अब पंजाब में काम आ जाएंगी। लेकिन अगर एक साथ चुनाव होने हैं तो यहाँ पर भी मशीन की जरूरत है, यहाँ पर भी मशीन की जरूरत है, लेकिन रिक्वायरमेंट सिर्फ एक ही स्टेट की कर सकते हैं, तो इससे क्या होगी, उनकी ज्यादा जरूरत आन पड़ेगी यहाँ पर। क्लियर। आगे भाई अब यहाँ पर फिर से वही स्टाफ की बात आती है, यहाँ पर भी स्टाफ चाहिए इलेक्शन इलेक्शन करवाने के लिए, यहाँ पर भी स्टाफ चाहिए, तो स्टाफ भी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। तो एक तरीके से ये चीजें जो है पॉसिबल नहीं हो सकती एक ही देश के अंदर एक चुनाव होना। क्या ये बिल्कुल ही नामुमकिन है? देखिए ऐसा नहीं हो सकता कि बिल्कुल ही नामुमकिन नामुमकिन है ये। अब क्या होता है कि देखिए कुछ टाइम बाद, कुछ महीनों बाद कहीं ना कहीं हमें इलेक्शन देखने को मिलते हैं, इलेक्शन देखने को मिलते हैं तो ऑब्वियसली उससे जो काम है वो बहुत ज्यादा प्रभावित होता ही होता है भाई, होगा ही उससे। जो आ, काम करने के लिए उनको चुना गया था अब वो वापस से इलेक्शन में फिर से लग गए हैं। लोग जो हैं वो वहां पर फिर इस वेट में है कि कब इलेक्शन खत्म होंगे, कब वापस जो है वो चीजों को वो शुरू काम करना वो शुरू करेंगे। तो इससे जो है विकास कार्य डेफिनेटली बाधित होता है। देखिए आज मैं बताऊं कि अगर राजस्थान के अंदर इलेक्शन है तो ऑब्वियसली सेंटर भी उसके ऊपर ध्यान देगी, बाकी के स्टेट भी उसके ऊपर ध्यान देंगे। भाई कुछ जो है वो दूसरे स्टेट के लोग, दूसरी स्टेट में कोई अगर दूसरी लोकल पार्टी है वो भी चाहेगी कि मैं भी इसके अंदर लड़ूं, तो वो उसके ऊपर ध्यान देना स्टार्ट कर देगी। तो इससे जो है उन्हीं के अंदर विकास जो है वो अगर डेवलपमेंट हो रही है वो तो डेफिनेटली प्रभावित होना ही होना है। दूसरी बात, जो आप आचार संहिता होती है, आचार संहिता जो है वो डेवलपमेंट कार्यों के ऊपर भी उसका प्रभाव पड़ता है। तो एक तो उसे रोकना कैसे रोका जाए, साथ ही साथ एक ही चुनाव आयोग मतलब कि साथ ही साथ चुनाव आयोजित करने पर भी पूरे देश के अंदर चुनाव आयोजित किया जाए, इसके ऊपर विचार विमर्श करने की बहुत ज्यादा जरूरत है।
एक देश एक चुनाव, एक राष्ट्र एक चुनाव की जरूरत है या नहीं, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा आप आम सहमति से, मतलब कि सभी राजनीतिक दलों को बुलाइए, उनसे इस मुद्दे के ऊपर बहस करवाइए, बहस होगी, कोई ना कोई बात जो है, कोई ना कोई आइडिया है जो वो सामने आएगा, जनता भी अपनी राय रखेगी, जिससे कोई ना कोई तो परिणाम निकलेगा ही। और भारत एक बहुत ज्यादा एक परिपक्व, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, और डेमोक्रेटिक कंट्री होने के नाते बहस के परिणाम का अनुसरण करना चाहिए। तो ये जो चीजें थी आज के इस वीडियो के अंदर, जिसमें हमने इलेक्शन के बारे में जाना है, कौन-कौन से आर्टिकल 243 के बारे में जाना, जो राज्य को पावर देता है कि भाई वहां पर जो चुनाव करवा सके पंचायत के और नगर परिषद के, और क्या जरूरत है भाई एक साथ चुनाव हो पूरे देश के अंदर, और क्या इससे नुकसान होंगे, क्या क्या चुनौतियां आएंगी, तो ये सारी चीजें भी हमने देखी हैं। I hope so ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। और अब बात करें भैया, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अब हमारे काम की बात आ जाती है, सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें वीडियो को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात फिर से कि भी पीडीएफ जो है वो आप लोगों को चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो वहां से आप जाके इस वीडियो की टेलीग्राम से, अ, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही जाएंगे मतलब मैं तुरंत ही ये वीडियो, अ, पीडीएफ जो है वो वहां पर अपलोड कर देता हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.